आज हम बनाएंगे गाजर का हल्वा क्यूंकि विंटर सेजन स्टार्ट हो चुका है और आजकल मार्केट में गाजर बहुत ही अच्छी मिल रही है तो मैं बना रही हूँ आज गाजर का हल्वा और शुरू करते हैं आज की रेसिपी सबसे पहले हम दो किलो गाजर ले रहे हैं यहाँ पे और इसे मैंने अच्छी तरह से धो लिया था और दोनों साइड इसकी हम अच्छे से ट्रिम करेंगे बॉटम और टॉप पार्ट और सारा इसको हम पील करके एक प्लेट में निकाल लेंगे यह देखिए और यह गाजर हमारी अच्छी से पील कर ली है हमने और अब हम इसे रफली कट कर लेंगे यह देखिए यह देख सकते हो आप गाजर हमने कट कर ली है और अब हम एक बरतन देंगे और उसमें मैंने दो लीटर दूद ले लिया है और इसे हम रख देंगे पूख होने के लिए और तब तक इसे हम पकाएंगे जब तक यह रिड्यूस होके आधा न रह जाए एक बरतन लेंगे और इसमें मैं एड करूँगी एक बड़ा चमच देसी घी और जैसे ही घी गरम हो जाएगा इसमें हम एड करेंगे गाजर इसे हम अच्छी तरह से चलाएंगे और पांच से साथ मिनट तक हम इसे अच्छी तरह से चलाएंगे और फ्लेवर के लिए आप इस टाइम पे थोड़ी इलाइची भी अड कर सकते हो और यह हम बन करेंगे कूकर और इसमें हम दो सिटी आने देंगे और ये दो सिटी हमारी आ चुकी है अब हम गैस बन कर देंगे अब ये हम देखते हैं दूद हमारा रिट्यूस होके एक लिटर के आसपास रह चुका है तो अब हम इसमें एड करेंगे ये बॉयल जो गाजर है इसे हम एड कर देंगे दूद ये देखिए और अब हम एक मैशर की हेल्प से इन गाजर को धीरे-धीरे मैश करेंगे ये बहुत ही इजी वे है गाजर का हलवा बनाने का तो आप भी इसी तरह से बनाएए ये देखिए ये हमारी गाजर मैश हो चुकी है और थोड़ी देर इसे पकने देंगे और अब हम इसे एड़ कर रहे हैं हम इसमें एक बड़ा चम्मच मैं यहां पर देशी की आड़ करूँगी इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा ये देखिए और साथ में ही मैं इसमें एड़ करूँगी थोड़ा सा मैं यहां पर केसर ले रही हूँ अगर आपके पास है तो आप एड़ करिए और अगर नहीं है तो आप स्किप कर सकते हो यह तोटली ऑप्ष्टनल है और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे हम और पांच मिनिट हम इसे और पकने देंगे और जैसे ही पांच मिनट हो जाए पांच से दस मिनट तो आप इसमें एड़ करोगे चीनी यहां पर मैं चीनी ले रही हूं 300 ग्राम अगर आपको मिठा ज्यादा पसंद है तो आप 400 ग्राम भी एड़ कर सकते हो बट मैं यहां पर 300 ग्राम ले रही हूं आप अपने एकॉर्डिंग एड़ कर सकती हो शुगर यहां भी कुछ ड्राइफूट्स ले रही हूं काजू, वदाम, किश्मेश, पिस्ता और चार मगज तब तक हम इसे थोड़ा फ्राइ कर लेंगे ड्राइफूट्स को जब तक ह करतन लेंगे और इसमें मैं एड़ करूंगी एक चममज देसी घी और यह ड्राइफ रोट्स जो हमारे पास है बादाम, काट्यू और पिस्ता इसे हम धीमी आज पे एक मिनट तक ब्राइब लेंगे बिलकुल फ्लेम स्लो रखे नहीं तो यह जल सकते है ड्राइफ रोट्स और यह एक मिनट हो चुका है और अब हम इसमें एड़ करेंगे बाकी के बचे हुए मगज और किश्मिच भी एड़ करूँगी और इसे अच्छी तरह से मिक्स करके और गैस हम बन कर देंगे इस टाइम पे यह देखे यह हो चुके है और इसे हम एड़ करेंगे अब गाजर के हलवे में और इसे तब तक फूक करेंगे जब तक यह जो दूद है कि अच्छी तरह से अब्सॉर्ब ना कर लिए और यह पांच से दस मिनट के बाद आप देख सकते हो तयार हो चुका है हमारा गाजर का हलवा और इसे हम गार्निश करेंगे कुछ टूटी फूटी और पिस्ता के साथ आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके जरूर बताईए और मेरे चैनल को सब्स्क्र शेयर कीजिए और यह विंटर सीजन में आप गाजर का हलवा जरूर अपने घर पर बनाईए अ थैंक्स फॉर गॉर्टी जीन ऐस सत्ति है इस बरत हिसी लेजय में आपको दूटोग लेगे